चन्द मजाकिया लहजे के सेर रखता हूं सुनिये लगा इतनी कंजूसी पर अमादा है ससुराल मेरा राज की बात बताऊं तो डर लगता है ऐसे छोटे कमरे में सुला देते हैं साले मुझको पैर फैलाऊं तो दिवार पर सर लगता है छै महीने में ही वो हाल किया बीवी ने साल भर बाद तो सायद खौबों में मिले इस तरह वो रखती है हमें दबाकर जिस तरह दबे हुए फूल किताबों में रहें इतना हसीन और दिलकस नजारा छोड़ दें उसके घर के सामने सीटी बजाना छोड़ दें सच है उसके भाईयों से खत्रा है मगर क्या जलजलों के खौप से घर बनाना छोड़ दें क्या जलजलों के खौप से घर बनाना छोड़ दें रहा करता है खटका जाने क्या अंजाम हो जाए खबर ये आम हो जाए तो फिर कहराम हो जाए महबत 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 हो गई है मुझे डाकू सुल्ताना की बेटी से ना जाने किस गली में जिन्दगी की साम हो जाए और याद आने लगे चाचा गालिफ भाई ये माजरा क्या है ताडता हूं हर एक लड़की को वरनाईन आखों का फाइदा क्या है एकसरे एकसरे देखकर सरजन ने कहा एकसरे देखकर सरजन ने कहा सिधार्थ तेरे भेजे में भी एहसास का काका निकला हुस्न वालों ने खुब जम के किये पत्राओ क्या क्या हमने ना किया उसके प्यार में मुर्गे चुडा के चार लाय थे सिधार्थ मुर्गे चुडा के चार लाय थे सिधार्थ दो आरजू मिकट गए दो इंतजार में दो आरजू मिकट गए दो इंतजार में वा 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 और एक सायर एक कभी अपनी महभूबा को धंकी किस अंदाज में देता है वो अंदाज बया सुनिएगा कि जिस दिन मेरी चाय में चीनी कम हुई ना उस दिन तुम्हारे इन होटों की खैर नहीं वा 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 और सुनिएगा उसे एक और मौका मैं दे के देखूंगा इतनी ठंडी है यहाँ इतनी ठंडी है यहाँ कुस तो गरम पिलाइए अरे साहब पानी ही पिला रहे हैं तो जरा सराब मिलाइए जरा सराब मिलाइए थैंक्यों